दोस्तों, एक PF की सीरीज इस video में आपको बताने वाला हूं कि आप अपना uan number kis तरह से पता कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पर लिखना है uan लॉगिन, और जो पहली वेबसाइट आती है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने uan पोर्टल ओपन हो जाता है और नीचे आपको पांच ऑप्शन दिखाई देते हैं। तो आपको second option know your uan, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा और ये कैप्चा फिल करना होगा। याद रखें कि आपका मोबाइल नंबर वही होना चाहिए जो आपका आधार कार्ड के साथ अटैच है, तो वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद ये कैप्चा फिल कर देते हैं। और रिक्वेस्ट ओटीपी इस पर क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आया होगा, उसको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद ये कैप्चा और वैलिडेट ओटीपी इस पर क्लिक कर देना है आपको। ओटीपी वैलिडेट सक्सेसफुली, ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपना नाम डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, आपका आधार कार्ड का नंबर डालना होगा और एक कैप्चा डालने के बाद शो माई uan इस पर क्लिक करना होगा। तो डिटेल्स हमने डाल दी है, शो माई uan पे क्लिक कर देते हैं और आप देख सकते हैं कि आपका uan number आपके सामने आ चुका है। पहला तरीका तो ये होता है कि आप अपना uan number इस तरह से पता कर सकते हैं खुद अपनी डिटेल डालने के बाद uan पोर्टल पर। दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपनी सैलरी स्लिप पर चेक कर सकते हैं और तीसरा तरीका ये होता है कि सैलरी स्लिप पर भी नहीं है तो आप अपने एम्प्लॉयर से ले सकते हैं जहाँ से PF जमा होता है।